नमस्कार विध्यातियों पिछले लेक्चर में हमने हिंदी की कवीता सबकी दुनिया एक इसकी चर्चा की थी अब इस लेक्चर में हम आगे इसके अभ्यास की चर्चा करेंगे तो आए देखते हैं उसमें कवीता ध्यान का नीचे दीये प्रस्णों के उत्तर दो धरती हम सबकी एक कैसे हैं कि फिर भी सब मिल चुलकर एक साथ रहते इस तरह धरति हम सबकी एक है उन चीजों के नाम बताओ जो दुनिया में सबको तो कौन-कौन सी चीजे है तो धरती आसमान सूरज चंदा पानी और और पवन यह सबको एक जैसी मिलती है इस कविता के कवी कौन है जो कि हमने यहां लिखा कुछ एक कवी द्वारी का प्रशाद माहेश्वरी इस कविता का क्या संदेश है तो इस कविता का यह संदेश है कि बले हम लोग अनेक हैं हम सब अलग-अलग अलग-अलग धर्म-जाती वेश-बुशा खान-पान भाशा रंगरूप मगर फिर भी हम सब मिल जुल हम सब को यह मिल जुल कर रहना चाहिए एक दूसरे का संमान करना चाहिए आदर देना चाहिए और इसके बाद दिया है भाशाग्यान पड़ो समझो और जोड़कर लिखो न आ वो तो नह वो उसके बाद दिया है जो वो है तीर फिर फ़ लो तो फूल सेब मोर फिर दिन पूल, व्रिक्ष, पेर और कौवा ऐसे ही यहाँ भी दिया है दी गई मात्रावाल एक एक शब्द कविता में से डून कर लिखे तो यह आपका ग्रीर कारिया है आपका होमवर्क है जो कि आपको यह कविता में से खोज कर लिखने है चित्रे पहचानो और उसका दूसरा नाम चुनकर लिखो तो यह भी आप चुनकर लिख सकते हो क्योंकि यहाँ धर्ती दिया है तो चुनकर आप कहां लिखोगे जमीन, सूरतो, सूर्य, आस्मान, आकाश, चांद, चंद्रमा तो यह आपको यह भी आप लिख सकते हैं अपने से ही फिर पढ़ो, समझो, और सम्मान, मात्रा वाले शब्दों पर गोला लगाओ तो इसके उतर भी आप अपने से करेंगे और इसके उतर में आपको PDF फाइल में बेंद दूगी जिसमें से आप क्रोस चेक कर सकते हैं और आप फिर दिया है पढ़ो, समझो, और सम्मान, मात्रा वाले शब्दों पर गोला लगाओ तो जैसे कि धर्ती दिया है तो उसके साथ उसकी मात्रा कौन सी एक जैसी लग रही है आपको माला पोवन या बकरी तो बकरी, तो धर्ती, बकरी, सूरज, फूल, सिटी, पूल तो इसमें कौन सी मात्रा एक जैसी है सूरज की, सूरज और फूल फिर आस्मान, सेब, अनार, सबकी तो इसमें कौन सी मात्रा एक सी है तो आपको लिखने है आस्मान और अनार ऐसे ही दूसरी दो मात्रा है वो अपने से आप कर लेना फिर उसके बाद दिया है समान तुकवाले शब्द बनाओ जैसे कि यहां दह लिखा हो है तो उसके बाद रती तो धरती भरती करती चरती ऐसे ही सहन बहन दहन और रहन ऐसे आपको लिखना है इसके बाद सोचो और बोल सब्सक्राइब दोस्तों के साथ किसके बारे में खेल खेल में सूरज के चित्र में रंग भर आड आज के लिए इतना ही अगले रिक्टर में नए पाठ के साथ धन्यवाद झाल झाल